नमस्कार आप सब कैसे हैं आई होब मेरे सबी सोटिंग्स इस वाली कोविड की लहर से सुरक्षित होंगे अपने अपने खुश होंगे और बहुत खुबसुरा जिन्दी की जी रहे होंगे तो आज आप स्क्रिन पर देख रहे हैं एक वेंड लगी हुई है और मैं इसी पर आ लामा फैरा में जो कित पताई जाती है और इस कित को बताया जाता है कि ये बहुत इंपोर्टैन्ट होती है और इसे लिना जीडरी है इसके बिना लामा फैरा नहीं होता ऐसा जिनरली आप सभी शिक्षक्स उससे सुनते होंगे जो लामा फेरा सिखाते हैं और वो kit भी अपनी तरफ से देते हैं कहते हैं blessed है, यह activated है, यह energized है तो मैं बताना चाहती हूँ कि वो kit क्या है और उस kit का इस्तिमाल कितना है और exact value क्या है तो शुरुवात मैं करती हूँ इन स्टिक्स से यह जो स्टिक्स हैं इन्हें fire स्टिक्स भी कह सकते हैं wooden स्टिक्स हैं इन पर कुछ नहीं होता, सिर्फ एक ohm लिखा होता है और इस तरह से eight dots बने वे होते हैं कुछ kits के अंदर जब हम लेते हैं तो इस टिक्स के अंदर यह भी नहीं बना हुआ होता है सिर्फ वो plain होती है कुछ भी नहीं होता इस लाइक जैसे कार्ड वोड के pieces कार्टे होते हैं लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं होता जब हम Lama Fira के temples में इतके अंदर जाते हैं तो हमें यह जो sticks होती है यह चार sticks जो मिलती है यह बहुत ही अच्छे quality material की बनी हुई होती है वो material जो होता है वो एक पहतरीन quality की लकडी का होता है जिसे सागोन की लकडी है शीशन की लकडी है और इसका इस्तिमाल किया जाता है लेकिन हमें समझना ज़रूरी है कि इसका प्रयोग क्यों होता है लोगों को पता नहीं है इसका प्रयोग क्यों होता है बस इसका value बता देते हैं कि इसके बिना ज़रूरी नहीं है यह body के नीचे इसलिए लगाई जाती है जिससे कि किसी person को जो Mother Earth के साथ उसका connection है वो थोड़ी दिर के लिए dealing कर दिया जाए मतलब धर्ती से आपके संपर्ग को अफरोधित कर दिया जाए जिससे कि जो आपके अंदर हम उर्जा डाल रहे है लामा फेरा सेशन के दोरान मरीज के अंदर या छातर के अंदर वो रुक जाए लेकिन दोस्तों मज़े की बात यह है कि लामा फेरा के अंदर ही एक ऐसा सिंबल है जब उसे हम ड्रॉ कर देते हैं तो वो और्टोमेटिकली किसी भी पर्सन को धर्ती से संपर्ग को पूरी तरह तोड़ देता है खीचनी के लिए करना है तो बात और है लेकिन इन स्टिक्स की कोई जरूरत नहीं है इनके स्थान पर अगर हम वो सिंबल यूज करेंगे तो वो बहुत पावरफुल होगा क्योंकि लामा फेरा के सिंबल अलाइव होते हैं जिस्ट बहुत सारे लोगों को ड्रॉगर ने नहीं पता सही से फिर बात करते हैं स्कैच्यू माला की स्कैच्यू माला जो होती है इसे ध्यान से देखें इस पर इस तरह के कार बनी हुए होते हैं और ये कोई बनादा नहीं है यह नाच्रली इसके अंदर होते हैं और इसनर स्केच्चू माला जो है अब 10,000 रुपीज से स्टार्टिंग प्राइस हैं तो सोचिए जो 10,000 रुपे से जिस माला का स्टार्टिंग प्राइस है और यह इस्पेशली बाहर से आती है क्योंकि यह वाला जो पेड़ है यह वुड़ का पेड़ इंडिया के अंदर नहीं होता है तो डेफिनितली यह महिंगी ही पड़ती है तो यह माला अगर प्यूर स्केच्चू की है तब तो ठीक है लेकिन अगर आप किसी और लकडी की माला यूज़ करते हैं तो वो हमें हार्व कर सकती है उससे हमारे उपर नकारात्मग प्रभाव आ सकते हैं तो इसलिए या तो इसे यूज़ करें या बलकुल भी इस्तेमाल ना करें और इसनल माला करोना के टाइम के बाद मिलनी थोड़ी मिश्किल हो रही है इसलिए जिनरली अब बहुत मिश्किल से अवेलिबल होती है हो सकता है कुछ तेनों में जैसे यह नॉमल हो जाएगा तो बहुत जल्दी मिलने लेगी लेकिन इसकी प्राइस रेंज यही होती है और इस तरह का कुछ बना हुआ होता है वह स्कैच्यू पेड़ की लकड़ी ही ऐसी होती है कि उसके अंदर इस तरह की डिजाइनी निकलती है जब उसे काटा जाता है और क्लीन किया जाता है यह बनाई नहीं जाती देखें यह इस तरह इसके मोती होता है लेकिन यह नकली है आगे चलती हूं स्कैच्यू माला के इस्तेमाल पे स्कैच्यू माला के इस्तेमाल रोगी को के चारो तरह कुमाने के लिए एक प्यूरिफिकेशन का सेंस बनाने के लिए किया जाता है लेकिन जिनरली लामा फेरा एनरजी में हील करने के लिए भगवान बुद्ध खुद आते हैं जब भगवा बुद्ध तो खुद ही पवित्रता का प्रतीक है तो फिर मुझे क्या जरूरत है तो जब एक पवित्र से भी पवित्रतम भगवान बुद्ध स्वैम आ चुके हैं तो फिर एक माला क्या करेगी फिर आते हैं हम बर्निंग स्टिक के उपर या फिर इसे कह सकते हैं वांड लामा फेरा वांड तो यह जो लामा फेरा वांड होती है यह तामे की बनी हुई होती है इसके सामने की तरफ एक क्लियर क्वार्ड का शार्प पॉइंटेड लगा होता है और एंड में गोल लगा हुआ होता है इस वैंड के अंदर पूरी तरह से सेवन चक्रा क्रिस्टल्स भरे हुए होते हैं तो यह बहुत ही एक ब्यूटिफुल काइंड ओफ एनरजी होती है और हाँ इसके बिना लामा फेरा नहीं हो सकता लेकिन बहुत सारे लोग लामा फेरा जिसे की मेरी टीचर थी तो वो लामा फेरा की प्रेक्ट इसलिए होता है क्योंकि ओनली वन हीलिंग एनरजी लामा फेरा या फिर हुंकारा हलीम इनमें ही हम वांड का इस्तिमाल करते हैं क्योंकि हमें औरा कट करना होता है और जब औरा काटा जाता है तो उसके एक क्लियर कौर्ट जैसा शार्प पॉइंटेड क्रिस्टल का वांड चाहिए होता है उसके बाद लामा फेरा के सिंबल्स क्योंकि खुद अलाइव हैं बहुत पावरफुल होते हैं तो उनको भी ड्रॉ करने के लिए हम इसका ही इस्तिमाल करते हैं तो में जो चीज है वो यही है और यह भी इसकी भी प्राइज रेंज मैं बता दू यह 1500 फिर मैं आती हूं गाउन के उपर एक मरून का लड़का गाउन होता है जिसे पहना जाता है जिससे की नगारात्मक उर्जा का हम पर कोई असर ना आए लेकिन जब आप लामा फेरा की प्रेक्टिस करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि लामा फेरा का अभ्यास करने वाल वस्त्र यानि कि दिव्य वस्त्र का अहवान करते हैं तो जब हम दिव्य वस्त्र का अहवान करके उसे धारन कर लेते हैं अपनी सुरक्षा कवच को इतना मजबूत बना लेते हैं तो फिर उसके बाद हमें वो मरून का लड़का गाउन पहने की क्या जरूरत है और सबसे मह इफ़पून बात मैं आपको बता दूं, लामा फेरा सीखने से हम लामा नहीं बन जाते, लामा फेरा बुद्धिस्ट मनारची से निकली हुई एक हीलिंग टेक्निक है, जो बहुत पावरफुल होती है, इस से हमारा प्यूरिफिकेशन होता है, हम हैल्दी होते हैं, कभी उनके ही साथ समय विताना होगा, वो कितने अनिशासत होते हैं, और कितने बैलेंस होते हैं, वो हमारी तरह देर तक सोते नहीं हैं, वो सूर्योदे से भी बहुत पहले जाग जाते हैं, प्रॉक्स तीन बज़े को लोग उठ जाते हैं, उसके बाद साधनाए करते हैं, संसार में कितनी भी उथल पुथल हो लेकिन उनके भीतर शान्ती ही रहती है और ये एक कड़े अभ्याद से ही संभाव है तो इसलिए जब आप लामा फेरा सीखें तो आप एक बहुत अच्छे लामा फेरा प्रैक्टिशनर या मास्टर बन जाते हैं आप खुद को कभी ना समझें कि आप लामा बन गया है या कोई आप से कहें कि मैं लामा हूँ क्योंकि मुझे लामा फेरा आता है तो वो नहीं है एक बहुत ही सेक्रिट पॉजीशन होती है लामा उसकी तो आइ थिंक ये वीडियो आज आपकी हेल्प करेगा कुछ समझने के लिए और मैं आगे और भी वीडियो बनाऊंगी कंक्लूजन ये आ रहा है कि ये किट खरीदना इतना ज़रूरी नहीं है इंपॉर्टन्ट ये है कि आप एनरजी को कितने अच्छे तरीके से इस्तेमाल करना जानते हैं उस पर कॉल्सेडरिटिड है और मेडिटेटिड है आप जिस उर्जा का आवान कर रहे हैं उसके साथ आप कितनी अच्छी तरह से कनेक्ट हो चुगे हैं और उसमें आपकी श्रद्धा कितनी है तो ये है लामा फेरा का में ज्रोट अगर आपको हमकारा कि रिंग की बात करते हैं पाउस की बात करते हैं सिंगिंग पाउस की रिंगส की तो ये सब जो हैं बुद्धिस टेंपल्स की सामान होते हैं और हीलिंग करते हुए हमें इनकी ज़रूरत नहीं है जब आप इन चीज़ों को अपने घर लाते हो तो इनका एक प्यूरिफिकेशन लेवल होता है हमें वो फॉलो करना पड़ेगा इनकी रोज सफाई करनी होगी इने धूप दिखानी होगी और उसके बाब जूद भी कई बार एनरजी अटक कर रह जाती है तो उसकी भी एक प्रॉपर क्लीनिंग होती है वो सब फॉलो करना पड़ेगा दूनी करना भी ज़रूरी है तो it is very important to take responsibility I hope it will help you all Thank you very much God bless you